हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संध्या। स्वागत है आपका Shail Ki Rasoi में। आज हम बनाने वाले हैं फ्रेंड्स एक नई रेसिपी, तो वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा। I hope आपको ज़रूर पसंद आएगा। और अगर आज की रेसिपी पसंद आए फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी मिले। तो चलिए फिर बनाना स्टार्ट करते हैं। आज हम बना रहे हैं फ्रेंड्स chawal ka pua। बहुत ही शानदार रेसिपी है, तो आप वीडियो ज़रूर अंत तक देखिएगा। आप मैदा का और सूजी का पुआ बनाए होंगे, आटे का भी बनाए होंगे, लेकिन एक बार आप चावल का बनाकर देखिएगा। ये खाने में बहुत ही अच्छा लगता है और बहुत ही कम सामान में और कम टाइम में बनकर तैयार हो जाता है। आप इसे ब्रेकफास्ट में बनाएं या फिर टिफ़िन के लिए बनाएं, ये सब में अच्छा लगता है। और त्योहारों में तो अक्सर हमारे घर में या सबके घर में मीठे पुए बनते हैं, तो आप एक बार chawal ka pua ज़रूर बनाइएगा। ऐसा नहीं है कि आप त्यौहार में ही बनाएं, आप किसी भी दिन आपको खाने का, मीठा खाने का मन हो तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसमें बस चावल लगने वाला है और ज़्यादा कुछ सामान इसमें नहीं लगता। तो चलिए फिर फटाफट स्टार्ट करते हैं, देखते हैं chawal ka pua बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ मैंने सारा सामान एक जगह इकट्ठा कर लिया है। तो आप देख रहे होंगे चावल को मैंने पानी में भिगो कर रखा है। तो इसे मैंने तीन चार घंटे पहले पानी में डाल दिया था और चावल एकदम अच्छे से फूल गया है। तो चावल को हमें तीन चार घंटे के लिए पानी में छोड़ देना है। आप कोई सा भी चावल ले सकते हैं, नॉर्मली आप जो डेली यूज में खाते हैं आप वो ले सकते हैं, या फिर अगर मोटा चावल आप जैसे चीला वगैरह के लिए अलग रखे हैं तो आप वो चावल ले सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ एक कटोरी मैंने लिया है आटा और इसी कटोरी से मैंने एक कटोरी चावल भिगोया है, सेम कटोरी से, इसी से, और इसी से मैंने गेहूं का आटा लिया है। ये गेहूं का आटा है जो हम घर में रोटी बनाते हैं। तो एक कटोरी मैंने चावल लिया है और एक कटोरी मैंने गेहूं का आटा लिया है। आप चाहें तो चावल आधी कटोरी भी कर सकते हैं। यहाँ मैंने लिया है बादाम, तो आप इसके जगह किशमिश, काजू अपने पसंद के अनुसार ले सकते हैं आप। यहाँ मैंने लिया है गुड़, ये देखिए, और लिया है चीनी। तो चीनी मैं दो तीन चम्मच इसलिए ली हूँ कि आप जब भी गुड़ डालें तो दो तीन चम्मच चीनी ज़रूर डालें, तभी मीठा जो है वो बैलेंस में आता है। तो गुड़ को हमें टुकड़ों में कर लेना है ताकि ये जल्दी से घुल जाए। तो मैंने गुड़ को टुकड़ों में कर लिया है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि गुड़ को हम घोल लेंगे ताकि गुड़ हमारा ठंडा होता रहे। तो चलिए इसमें पहले हम डाल देंगे गुड़। तो पूरा गुड़ मैंने डाल दिया। आप देख रहे होंगे एक कटोरी ये गुड़ है। तो एक कटोरी मैंने चावल लिया है, एक कटोरी आटा लिया है और एक कटोरी ही मैंने गुड़ लिया हुआ है। अब इसमें डालेंगे पानी। तो पानी इसमें हम एक कटोरी डालेंगे।
तो मैं अंदाज से डाल रही हूँ, आप नाप के ही डालिएगा, ज़्यादा पानी मत डालिएगा। और इसके बाद इसे हम गैस ऑन करके चढ़ा देंगे और गुड़ के घुलते तक बस हमें पकाना है। इसे ज़्यादा हमें नहीं पकाना है, बस गुड़ घुल जाए, बस हमें उतना ही इसे पकाना है। पानी के गर्म होते ही गुड़ घुलने लग जाता है, तो जब गुड़ पूरा घुल जाए तो आप गैस तुरंत बंद कर दीजिएगा। तो मैंने गैस ऑन करके चढ़ा दिया, इसे चम्मच से ऐसे चला देंगे। ये देखिए, तो हम गरम इसलिए कर रहे हैं ताकि गुड़ हमारा घुल जाए। आप ठंडे पानी में करेंगे तो थोड़ा टाइम लगेगा घुलने में। तो अब इसे हम घुलने देते हैं। तो ये घुल गया अच्छे से, मैंने गैस से नीचे इसे उतार लिया है। अब इसे एक साइड रख देंगे, ये ठंडा होता रहेगा, तब तक हम चावल को पीस लेंगे। तो चलिए चावल को हम पानी से निकाल के और मिक्सी जार में डाल देंगे और इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल के पीस लेंगे। तो ज़्यादा पानी डाल के हमें नहीं पीसना है, क्योंकि हमें गुड़ का जो घोल है उसे भी डालना है। तो पानी आप देख रहे होंगे मैंने थोड़ा सा डाला। अब इसे हम ढक्कन लगा के पीस लेंगे। तो एकदम पतला हमें नहीं पीसना है इसे। तो ये देखिए मैंने पीस लिया। तो एकदम बारीक पीसिएगा, दरदरा मत पीसिएगा इसे। अब इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे पूरा। तो पूरा निकाल लिया मैंने, ये देखिए पूरा डाल दिया। अब इसमें हम डालेंगे आटा। आप ड्राई फ्रूट्स के जगह चाहें तो आप इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं। अगर इलायची पाउडर नहीं है तो आप सौंफ भी खाली डाल सकते हैं। आप अपने पसंद के अनुसार कोई भी चीज़ डाल सकते हैं और अगर कुछ भी नहीं डालिएगा तो भी अच्छा लगेगा ये। तो घोल हमारा ये अच्छे से पीस के तैयार हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे आटा, जो गेहूं का आटा लिया हुआ है, और जो गुड़ को हमने घोल के रखा है उसे हम थोड़ा-थोड़ा डाल के इसका घोल तैयार करेंगे। तो आटा पूरा डाल देना है हमें। ये देखिए, तो आपको जितना बनाना होगा आप उतना ही लीजिएगा। आप आटे और चावल की मात्रा घटा बढ़ा लीजिएगा। तो पूरा आटा डाल दिया। अब इसे ऐसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से। और गुड़ को घोलने के बाद में हमें छान के डालना है, क्योंकि गुड़ में थोड़ा मोड़ा कचड़ा ज़रूर रहता है। आप कितना भी अच्छा गुड़ लेंगे तो उसमें थोड़ा मोड़ा कचड़ा रहता है, तो आप उसे छन्नी से छान लीजिएगा ठंडा होने के बाद में, तभी आप इसमें डालिएगा। तो चलिए अब उधर हमारा गुड़ भी ठंडा हो गया है, उसे हम छान लेते हैं एक बर्तन में और फिर थोड़ा-थोड़ा इसमें डाल के इसका हम घोल तैयार करेंगे। तो एकदम ज़्यादा हमें पतला नहीं करना है। आप घर में बनाए होंगे कई बारी, तो आप उसी हिसाब से घोल को रखिएगा। एकदम पतला भी नहीं रखना है और एकदम गाढ़ा भी नहीं रखना है। पतला करिएगा तो फिर अच्छे से नहीं बनेगा। अब इसमें छान लेते हैं। तो गुड़ को हमें छान लेना है अच्छे से, जो भी कचरा वगैरह होगा वो छन्नी में रह जाएगा। इसके बाद इस गुड़ को थोड़ा-थोड़ा हम डाल के अच्छे से घोल तैयार करेंगे।
आप चाहें तो खाली चीनी का भी बना सकते हैं, गुड़ ना, गुड़ नहीं है तो आप चीनी चीनी का भी बना सकते हैं। अब थोड़ा सा डाला और फिर इसको मिला लेना है। तो थोड़ा थोड़ा डाल के मिलाना है हमें, एक ही बार मत डालिएगा। तो थोड़ा डालेंगे, मिलाएंगे, इस तरह से हमें करना है। तो घोल को हमें एकदम अच्छे से बनाना है ताकि इसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ ना रहें। तो थोड़ा थोड़ा डाल के अब इसमें चीनी भी यहीं डाल देंगे ताकि चीनी भी घुल जाए अच्छे से। साथ साथ में बादाम डाल दिया। अब इसे हम एकदम अच्छे से घोल लेंगे। तो एकदम अच्छे से इसे हमें घोलना है। तो चलिए पहले इसे घोल लेते हैं और थोड़ा थोड़ा हम गुड़ वाला पानी इसमें डालते जाएंगे। अगर गुड़ वाला पानी बच जाए और आपका घोल तैयार हो जाए तो फिर आप गुड़ वाला पानी को इसमें फिर पूरा मत ऐड करिएगा, आप छोड़ दीजिएगा। कभी-कभी होता है कि जैसे आटे कई प्रकार के रहते हैं तो किसी में ज़्यादा घोल ज़्यादा लग जाता है पानी, किसी में कम लग जाता है। तो ये अभी बहुत गाढ़ा है तो इसमें थोड़ा अभी और लगेगा जो गुड़ वाला पानी है। तो चलिए पहले इसे हम एकदम अच्छे से घोल लेते हैं। तो घोल एकदम अच्छे से तैयार होगा तभी पुआ जो है वो अच्छे से बनेगा। थोड़ा सा मैं और छान लेती हूँ। ये देखिए दो कटोरी था ये गुड़ वाला पानी, मुझे लगता है ये पूरा लग जाएगा इसमें। अब फिर डालेंगे और फिर हम घोल लेंगे। तो पूरा छान लिया मैंने, बर्तन को साइड में रख देते हैं। तो ये देखिए ये घोल जो है हमारा एकदम अच्छे से तैयार हो गया। जितना गुड़ वाला पानी था इसमें पूरा लग गया, बचा नहीं। अगर आप बना रहे हैं मान लो और बच जाए तो फिर आप मत डालिएगा, आप रख दीजिएगा या किसी चीज़ में आप उसे यूज़ कर लीजिएगा। तो आपको मैं गिरा के दिखा रही हूँ, इतना ही पतला हमें रखना है, इससे ज़्यादा एकदम पतला हमें नहीं करना है। आप ऐसे गिरा के देख लीजिएगा। अब चलिए गैस ऑन करके हम एक पैन चढ़ाते हैं। तो पैन चढ़ा दिया मैंने। अब डालेंगे इसमें तेल। तो ये रिफाइन का तेल है, तो इसमें थोड़ा सा तेल ज़्यादा लगेगा ताकि पुआ जो है अच्छे से बन जाए। तो तेल डाल दिया, तेल को गर्म होने देंगे। तो गैस को हम मीडियम फ्लेम पे रखेंगे। जब तेल हमारा गर्म हो जाएगा तब हम गैस को कम कर देंगे। तो थोड़ा सा बेटर मैंने डाला है, आप देख रहे होंगे, दिखाई दे रहा होगा, मतलब तेल हमारा गर्म हो गया है। अब गैस को मैंने कम कर दिया। तो आप पुआ जब भी बनाएं तो धीमी आंच पे बनाएं, तभी अच्छा बनता है, तेज़ आंच पे नहीं बनता। अब एक बड़ी चम्मच से हम ऐसे आराम से डालेंगे सेंटर में, और इसे अभी हमें नहीं छूना है। जब तक ये तेल में अपने से ऊपर नहीं आएगा तब तक इसे मत पलटिएगा। तो ये देखिए ये ऊपर आ गया। अब इसे हम धीरे से पलट देंगे और आप देखेंगे कि ये एकदम अच्छे से फूल जाएगा ये।
आप चाहें तो घोल को बना के रेस्ट करने के लिए भी 10-15 मिनट के लिए छोड़ दे सकते हैं। मैं तो यहाँ डायरेक्ट बना रही हूँ, घोलने के बाद तुरंत ही बना रही हूँ, मैंने रेस्ट करने के लिए नहीं छोड़ा है, लेकिन आप चाहें तो रेस्ट करने के लिए छोड़ सकते हैं। तो ये देखिए एकदम अच्छे से ये फूल गया। किनारे किनारे थोड़ा सा ऐसे हम प्रेस कर देंगे ताकि ये और अच्छे से फूल जाए। और धीमी आंच पे ही इसे हमें अच्छे से पकाना है, तेज़ आंच पे मत पकाइएगा, नहीं तो अंदर से कच्चा रह जाएगा। तो धीमी आंच पे इसे हम ऐसे हल्का सा ब्राउन होने देंगे, हल्का सा ब्राउन होने देंगे, ज़्यादा नहीं। तो ये देखिए एक पुआ हमारा बनकर तैयार हो गया। इसी तरह से हमें बनाने हैं फ्रेंड्स। अब दूसरा हम डालते हैं। तो चलिए दूसरे बार का डालते हैं। अगर आपका जो कढ़ाई है वो बड़ा है तो आप आराम से दो भी डाल सकते हैं, दो तीन भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए आप देख रहे होंगे एकदम अच्छे से फूल रहा है, मतलब घोल हमारा अच्छे से बना है। तो ये भी हमारा दूसरा पुआ भी बनकर तैयार हो गया। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, घर पे ज़रूर बनाइएगा। ये खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। आप किसी भी दिन ब्रेकफास्ट में बनाइए या फिर इवनिंग में शाम को ऐसे ही खाने के लिए बनाइए, ये बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। आप इसे ऐसे ही खा सकते हैं, बिना सब्जी चटनी के आप खा सकते हैं। तो ऐसे किनारे किनारे से ऐसे थोड़ा सा प्रेस करते जाएंगे ताकि ये फूल जाए। और ये एकदम अच्छे से फूल गया। ये देखिए अब ये दूसरा पुआ भी बनकर तैयार हो गया। तो अब जितना घोल है हमें पूरा ऐसे ही बनाना है, तो एक एक करके हमें डालते जाना है। तो कढ़ाई जो है छोटा है, ज़्यादा स्पेस वाला नहीं है, तो इसमें एक एक करके ही बनेगा, एक बार में दो नहीं बन पाएगा। तो ये देखिए एकदम अच्छे से हमारा पुआ बन रहा है। एकदम बनाना इजी है, आप आराम से बना सकते हैं। बस चावल पीसना है, आटा डालना है और गुड़ चीनी डाल के आपको घोल लेना है और बना लेना है। तो इसी तरह से पूरे पुए को हमें बना लेना है फ्रेंड्स। ये तीसरा मैं डाल रही हूँ, तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आई होप आपको ज़रूर पसंद आएगा। तो ये देखिए तीसरा भी डाल दिया मैंने। तो जब तक ये ऊपर नहीं आए हमें टच नहीं करना है इसे। और ये हमारा पुआ बनकर तैयार हो गया। मैंने सारे पुए बना लिए हैं, तो मैं आपको इतना सर्व करके दिखा रही हूँ। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आज की रेसिपी पसंद आए फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। साथ में बेल आइकन को ही प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी मिले। तो चलिए फिर मुलाकात होगी एक नई रेसिपी के साथ एक नए वीडियो में।